मद्रप्रदेश कॉंग्रिस अध्यक्ष पत को लेकर घमासान तेज हो गया है और मुख्यमंत्री कमलाथ ने आज दिल्ली में पार्टी के अंत्रे मध्यक्ष सुनिया गांधी से मुलाकात की और इसमें नए नाम पर चर्चा और फिर ऐलान होने की उम्मीद है इस बीच खबर है कि जियोतिरा दित्ति सिंधिया ने PCC चीफ के लिए पार्टी के कई बड़े नेताओं के सामने अपना दावा पेश कर दिया है और सूत्रों के वाले से खबर मिली है कि जियोतिरा दित्ति सिंधिया ने PCC चीफ पत के लिए अपनी दावेदारी पेश कर दी इस पर क्या कुछ कहा राजस्थान के सियम अशोग गहलोत ने सुनवा देते हैं आपको तो जोतिरादेत सिंधिया ने छोका है अधेक्षपत के लिए दावा और इसी को लेकर अब घमासान भी तेज हो गया है पार्टी में कमलाथ ने मुलाकात की है सुनिया गांधी से और जिसको लेकर माना जा रहा है कि जल्दी तस्वीर भी साफ हो सकती है हाला कि मुख्यमंत्री अशोग गहलोत जब PCC दफ्तर पर पहुँचे तो वहाँ पर भी मीडिया ने उनसे कई सवाल किये और इस पर क्या कुछ कहा गया राजस्तान के सीम अशोग गहलोत की तरफ से वो भी आगया आपको सुनवाएंगे लेकिन खबरें इस तरीके के सामने आ रही है कि सिंधिया बीजेपी के कई नेताओं के संपर्क में हैं और इसी वज़े से पार्टी में और ज़्यादा खलबली भी मच गई है अटकले हैं कि आज पार्टी के नए प्रदेश बभारी के नाम का भी ऐलान हो सकता है और चलिए इस बीज़ आपको सुनवा रेते हैं कि यह जोरान क्या कुछ कहा गया मुख्यमंत्री अशोग गहलोट की तरफ से इस पार यह मुझे इसकी जानका यह नहीं है और यह हाईकमाड का कावेग राजियों में वो क्या सेंसले करते हैं किस रूप में करते हैं इसके बारे में कौन क्या कोमेंट कर रहा है और संदर्व क्या था मुझे नहीं मालूम इसलिए मैं कोई कोमेंट नहीं कर रहता है तो आपको बतादे की खबर है कि जोत्रादित सिंधिया ने PCC चीफ के लिए पार्टी के कई नेताओं के सामने अपना दावा पेश कर दिया है और अब इसको लेकर माना जोरा है कि जल्दी तस्वीर भी साफ हो सकती है क्योंकि अंदर खाने जो घमासान है वो तेज हो गया है पार्टी में भारी के नाम का भी ऐलान हो सकता है तो मद्रदेश कॉंग्रिस में फिल्हाल घमासान तेज नजर आ रहा है और इसी वज़े से पार्टी के आंत्रे मध्यक्ष सुनिया गांदी से मुलाकात की है आज मुखिमंत्री कमलनाथ ने और इसमें नए नाम पर चर्चा और फिर जो एलान है उन्हें की उमीद जाहर की जा रही है इस बीच खबर ये भी है कि जूतरादितिसिंद्या ने पीसीसी चीफ के लिए पार्टी के कैई नेताओं के सामने अपना दावा पेश कर दिया है क्योकि नाराज़्गी जाहर कर दी है जूतरादित सिंद्या ने और इसी जम्मिदारी ठोकी है हाला कि कई तरीकी की सफाई जो है पार्टी के बड़े नेताओं की तरफ से सामने आई है कि ऐसी कोई बात नहीं है पार्टी में सब कुछ ठीक ठाक है लेकिन आपको बता देखी जब मद्रप्रदेश में चुनाव हुए थे उजोरान भी मुख्यमंत्र है और इसी वज़े से अपनी नाराजगी भी जाहिर कर दी है माना जौरा कि कई बीजेपी निताओं की वो संपर्त में भी हैं और अठकले हैं कि आज पार्टी के नए प्रदेश ब्रभारी के नाम का ऐलान हो सकता है करते हैं किस रूप में कौन क्या कॉमेंट कर रहा है और संदर्व क्या था मुझे नहीं मालूम इसलिए मैं कोई कॉमेंट ने करता है तो मुखिमंत्री अशोग घ्लत कर रहा है कि कौन क्या कमेंट कर रहा है कौन क्या कुछ कर रहा है इस बाबत मुझे जानकारी नहीं है लेकिन ये फैसला जो अध्यक्ष है हमारी पार्टी की उन्हीं को लेना है लेकिन घमासान तेज हो गया है और आखिरकार माना जा रहा है कि आज तस्वीर इसको लेकर साफ हो सकती है जो तिरा दित सिंधिया जो की काफी करीबी माने जाते हैं राहूल गांधी के गांधी परिवार के लेकिन इस बीच सोनिया गांधी से मिलना कमलनात का इसको लेकर भी तमाम तरीके की जो माइने हैं मुनकाले जा रहे हैं और आज माना जा रहा है कि इसको लेकर तस्वीर भ क्वाफल जाइगा